बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर दोस्तों। अगर आप प्रेग्नेंट हो तो आपको ये लक्षण अब तक दिखने शुरू हो गए होंगे। अक्सर महिलाओं को ये लक्षण नोटिसेबल नहीं होते हैं क्योंकि उनको नहीं पता होता है कि उनकी Pregnancy रुकी है या नहीं रुकी है। ये बहुत बारीक से लक्षण होते हैं जो कि बिल्कुल शुरू के दिनों में ही दिखते हैं। मतलब ये कह सकते हो आप कि ये ना के बराबर ये लक्षण होते हैं जिसको ये भी नहीं पता चलता है कि उनकी Pregnancy रुक गई है। जैसे कि बहुत ज़्यादा अगर आपको प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है, हद से ज़्यादा आपका कंठ सूख जाया करता है, आपके बिल्कुल मतलब बहुत ज़्यादा प्यास लगना, नॉर्मल डेज से ज़्यादा आपको प्यास लग रही
लग रही है, तो इसका मतलब ये है कि भ्रूण को डेवलप करने के लिए ज़्यादा अमाउंट में एनर्जी की ज़रूरत पड़ रही है। वो एनर्जी आपके बॉडी से अवशोष कर रहा है, तो इस वजह से आपको ज़्यादा प्यास लग रही है। दूसरा इसी से कनेक्टेड है कि अगर आप ज़्यादा पानी पियोगे तो वेस्टेज भी उतना ही होगा, मतलब कि बॉडी के अंदर जो भी बचा हुआ होता है लिक्विड वो आपके यूरिन के माध्यम से बाहर निकलता है। तो अब जितना ज़्यादा पानी पियोगे यूरिन उतना ज़्यादा निकलेगा। तो इसी से जुड़ा हो गया फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम। फ्रिक्वेंट यूरिनेशन Pregnancy में सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला और जल्दी आने वाला सिम्टम्स होता है। एक तो पहला कारण ये होता है कि आप ज़्यादा पानी पीते हो इस वजह से भी। दूसरा, जहाँ भ्रूण रहता है सीधे उसके नीचे यूरिन का ब्लैडर होता है, तो उसके भार के कारण भी, उसके दबाव के कारण भी पहले महीने से लेकर तीसरे महीने तक ज़्यादा यूरिन जाने की समस्या हो जाती है गर्भवती महिलाओं को। अब उसी से जुड़ी एक और सिम्टम्स आपको देखने को मिलेगी कि यूरिन में अब हार्मोन्स बनने लगेंगे, जो कि एच सी जी हार्मोन्स होता है। अब एच सी जी हार्मोन्स के कारण ही यूरिन Pregnancy टेस्ट जब आप करोगे तो दो पॉजिटिव लाइन दिखेगा। इसके कारण यूरिन का कलर डार्क भी हो सकता है, यूरिन में झागे भी दिख सकती है शुगर बढ़ने के कारण। अब एच सी जी हार्मोन्स जब बनने लगेगा तो उबकाई आना, उल्टी आना ये शुरू हो जाएगा, मूड स्विंग्स शुरू हो जाएंगे। खासकर एच सी जी हार्मोन्स के कारण उबकाई और मूड स्विंग्स, मुंह का टेस्ट बदलना, ये सारे ही टेस्ट बड पे असर पड़ना लक्षण दिखने लगते हैं। इस लक्षण से ही धीरे धीरे अब और भी बहुत सारे लक्षण दिखेंगे, जैसे एब्डोमिनल टाइटनिंग होना या फिर पेट में भारीपन या गर्माहट ज़्यादा महसूस होना, पेट के अंदर हीट ज़्यादा महसूस हो रही है जब भी आप कुछ ऐसे पदार्थ खा ले रहे हो जिसको पचने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो अब आपको गैस ज़्यादा बनने लगेगी। या फिर ये भी हो सकता है गैस पास होने की समस्या शुरू हो जाए, कॉन्स्टिपेशन शुरू हो जाए। तो लगभग ये सारे जो लक्षण होते हैं एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं और आपको ये लक्षण दिखते ही दिखते हैं। आपके पहले महीने से जैसे ही ख़त्म होगा आप दूसरे महीने में एंट्री करोगे, ये लक्षण दिखने शुरू हो जाएंगे। जाते जाते इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करें।